हेलो दोस्तों, s.k electronic's work में आपका स्वागत है। तो दोस्तों देख लीजिए मेरे सामने यहाँ पे सैमसंग का टीवी रखा हुआ है। इसमें देख लीजिए सब कुछ रेड रेड आ रहा है, मतलब इसकी जो कलर हो रहे हैं वो रेड रेड आ रहे हैं इसमें सभी। तो इसमें रेड आ रहा है, तो इसमें समस्या अंदर है, इसमें कलर वगैरह की सेटिंग नहीं चल रही। तो इसमें देखेंगे खोल के इसमें समस्या क्या है। सबसे पहले मैं आपको एक बार ऑफ करके दिखाता हूँ। देखिए इसका जो ब्लू वाला कलर है वो भी थोड़ा कम आ रहा है। तो हम इसको टीवी को ओपन करके देखेंगे। देखिए दोस्तों जब ऑन होता है ये, यहाँ पे भी थोड़ा नेचुरल हब ग्रीन कलर आता है। तो यहाँ पे देख लीजिए यहाँ पे रेड रेड आ रहा है और सभी इसके सभी के चेहरे और लोगो वगैरह सब कुछ यहाँ, यहाँ पे ये रेड आ रहा है। देख लीजिए फेस पर भी कितना रेड आ रहा है। तो हम इसको दोस्तों ठीक करेंगे, इसको खोलेंगे टीवी को, फिर देखते हैं इसमें समस्या क्या है। सबसे पहले मैं बंद कर लेता हूँ। दोस्तों मैं कस्टमर के यहाँ पे आया हूँ, लॉकडाउन की वजह से, कोरोना वायरस की वजह से छुट्टी चल रही है तो दोस्त दुकान की, तो मैं दुकान पे से ठीक नहीं कर सकता, मैं कस्टमर के यहीं पे ठीक करना होगा मुझे। तो इसको मैं यहाँ पे से एक बार खोल के यहीं पे, यहीं पे तखत पड़ा हुआ है, यहाँ पे मैं इसको रख लेता हूँ। तो दोस्तों देख लीजिए मैंने यहाँ पे रख लिया है और मैं इसके यहाँ पे सभी पेज खोल लेता हूँ। तो सभी पेज खोल लेना होंगे। ऑक्स की वो सॉरी जो ऑडियो वीडियो पीछे लगा हुआ है उसके वहाँ पे एक पेज लगा हुआ है, उसे भी खोल लेना होगा। तो फिर हम इसको बॉडी को यहाँ से अलग रख देंगे, बैक कवर उतार के इसका। तो दोस्तों जब ये ऐसी कलर की समस्या आती है तो सबसे पहले हमें इसमें करना क्या होता है, ड्राइव चेक करनी होती है, समझ रहे हैं ना। पहले तो इसकी जो जिक वगैरह है वो एक्स्ट्रा जिक जो है स्पीकर वगैरह की वह आप निकाल दें। और यहाँ पे मैं आपको एक बार ज़रा दिखा दूँ, पहले मल्टीमीटर लेना है आपको। मल्टीमीटर की पहले तो इसको कनेक्ट कर लेता हूँ मैं, आपको एक बार चला के दिखा देता हूँ फिर से। तो देख लीजिए कंप्लीट, पहले मैं एक बार दिखा दूँ। दोस्तों मुझे ये जल्दी करना है क्योंकि कस्टमर के पास इतना टाइम नहीं है, उन्होंने कहा प्लीज़ सर भैया से जल्दी कर देना। तो देख लीजिए दोस्तों यहाँ पे कुछ ये इस तरह कलर आ रहा है, आपको देख लिया, आप देख लिया, और जब मैं ठीक करूँगा आप जब देख लेना, ठीक है। तो देख लीजिए कितना रेड रेड आ रहा है और ये गुलाबी कलर कुछ। तो दोस्तों हमें ये ठीक करना है, पाँच से दस मिनट के अंदर ही ठीक करना है। तो दोस्तों इसे कैसे ठीक करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे एक बार मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे ये वाले भी ख़राब हो जाते हैं, पर इन्हें चेक करने से पहले सबसे पहले आप ड्राइव चेक कर लें, ठीक है। तो ये भी एक यहाँ पे ट्रांजिस्टर है, तो ये पी एन पी एन होते हैं, ये एन पी एन है, ट्रांजिस्टर तीन लगे होते हैं, तो सभी में अलग होते हैं। इसमें सी टाइप के हैं, तो इसमें इसको यहाँ पे अभी ना छेड़ें हम। तो पहले हम मल्टीमीटर से इनकी ड्राइव चेक करेंगे। मल्टीमीटर ड्राइव चेक करने के लिए मल्टीमीटर को 200 वोल्ट पे सेट करना है डीसी पे, और मल्टीमीटर की जो एक प्रोब है माइनस वाली वो ग्राउंड पे लगा देनी है। तो इसकी ग्राउंड होती है हमारी यहाँ पे एक साइड से जो वायर लगा हुआ होता है ब्लैक कलर का पीछे। तो देख लीजिए दोस्तों इसमें एक आठ वोल्ट होता है और एक तीन हमारे कलर की ड्राइव जाती हैं और एक ग्राउंड होता है। तो इसमें जो बीच वाले तीन हैं वो हमारे कलर के लिए हैं। तो पहले तीनों की ड्राइव चेक करनी होगी हमें, ग्रीन की भी, ब्लू की भी, और जो है ना इसमें ब्लैक की जो रेड की भी।
ग्रीन, ब्लू, रेड। तो देख लीजिए सेकंड नंबर पे हमें कोई रीडिंग नहीं आ रही, तो थर्ड नंबर पे ड्राइव आ रही है और फर्स्ट नंबर पे भी ड्राइव आ रही है। तो दोस्तों मैं दोबारा चेक करता हूँ। तो एक बार अच्छे से पहले मैं सीधा इसके सामने देख लीजिए तीन रेजिस्टेंस लगी हुई हैं, वे हमारी ख़राब वैसे नहीं होती कभी भी, बाई चांस अगर गल के टूट जाती हैं तो बात अलग है। तो पहले हम सीधा उन्हीं पे चेक कर लेंगे जो आईसी से ड्राइव आ रही है। तो फर्स्ट नंबर पे चेक करेंगे 2.2 ड्राइव आ रही है। सेकंड नंबर पे एक बार अच्छे से लगाएंगे, देख लीजिए पूरा टाइट लगाया मैंने। और थर्ड नंबर पे बिल्कुल टाइट लगाया दोस्तों, देखिए मीटर भी गिर चुका नीचे, मैं दोबारा उठाता हूँ। तो देख लीजिए इस पर लगाया थर्ड नंबर पे, तो थर्ड नंबर पे ड्राइव आ रही है। सेकंड नंबर पे हमारी कोई ड्राइव देखने को नहीं मिली। तो ये हमारा ग्रीन कलर होगा। तो ये बीच वाली ग्रीन कलर की होती है साइड वाली। तो देख लीजिए दोस्तों, पहले एक बात देख लीजिए, आईसी पे जो ड्राइव आ रही है बट हमारी रेजिस्टेंस तक कोई भी ड्राइव नहीं आ रही है। वो कारण क्या है, यहाँ से यहाँ तक का एक प्रिंट गल चुका है। तो आप देख सकते हैं आईसी में भी चूहे ने मूत के रख रखा है, तो वो वहाँ पे प्रिंट गला रखा है, आप देख सकते हैं। तो हमें करना क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक एक जंपर कर देंगे। तो यहीं पे ऊपर को ऊपर कर रहे होंगे हम, ज़्यादा खोला बंद नहीं करेंगे क्योंकि आईसी बेस पे लगी हुई है। बेस उतार के फिर हमें नीचे लगाना पड़ेगा, इसमें प्रिंट विंट वगैरह, फिर दोबारा अच्छे से सफाई वफाई करके करना पड़ेगा। तो हमें जल्दी करना है, यहाँ पे हमें कोई अलझेड़ा नहीं करना है। तो हमारा बीच वाली पिन पे ड्राइव नहीं आ रही तो हम यहाँ पे एक जंपर दे देंगे इससे। तो दोस्तों देख लीजिए मैंने यहाँ पे से एक जंपर दे दिया, जौन सी जौन सी लाइन थी वो वहीं से लाइन दे दिया। तो ठीक है दोस्तों, मैंने अब यहाँ पे जंपर दिया, तो हम इसकी अब ड्राइव चेक कर लेते हैं। मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं किया, मैंने टीवी ऑन कर रखा है। तो देख लीजिए इसकी ड्राइव सही आ रही है। अब देख लीजिए दूसरे नंबर पे भी, तीसरे नंबर पे भी, सभी पे अब ड्राइव तीनों पे बराबर आ रही है। मतलब तो एक दो पॉइंट में ऊपर नीचे हो सकता है, वो आपने वो अंदर से सेटिंग कर रखी हो वो इसलिए हो सकता है। अगर ड्राइव नहीं आए बिल्कुल भी तो अलग है। तो अब हम देखिए एक बार आके चेक करते हैं आगे जाके कि कलर अब सही हुए या नहीं हुए। तो दोस्तों देख लीजिए अब नेचुरल कलर इसमें हो चुके हैं, बिल्कुल सही कलर आ रहे हैं दोस्तों। ऐसे ही आप भी कोई भी समस्या हो, ऐसे नीली की नीला ज़्यादा आ रहा हो, हरा ज़्यादा आ रहा हो, लाल ज़्यादा आ रहा हो, तो आप कर सकते हो। सबसे पहले आपको ड्राइव चेक करनी है। ड्राइव के बाद इसमें जो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं वे ट्रांजिस्टर चेक करने हैं, शॉर्ट तो नहीं है। तो दोस्तों ये कम्प्लीटली अब ओके हो चुका है। तो इसी तरह से आपको भी ठीक कर लेना है। कुछ भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। मेरे चैनल पर आप नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, आपने कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करा तो ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लेना। तो दोस्तों देख लीजिए, यहाँ पहले रेड रेड आ रहा था तो अब ग्रीन की जगह अब तो ग्रीन भी आ रहा है इसमें कलर, और तीनों कलर अच्छे से आ रहे हैं। तो इसको पैक करके अब मैं वहीं पे रख देता हूँ और मैं अब इसको चेक करता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों देख लीजिए काफ़ी अच्छे कलर आ रहे हैं अब इसमें, सब कुछ अच्छे से चल पा रहा है और ये सभी बेहतरीन चल रहा है। मतलब जो नेचुरल इसके कलर होते हैं वही इसमें अब कलर बिल्कुल बढ़िया आ रहे हैं। तो ये कंप्लीट हो चुका है दोस्तों।
तो ऐसे ही आप भी कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं रहता। अगर ऐसी समस्या बनती है आपकी लाइनिंग वगैरह की, अगर डायरेक्ट लाइनिंग आ जाती है तो उसमें मॉसफेट शॉर्ट रहते हैं, वो ट्रांजिस्टर जो इसमें लगे हुए होते हैं, या कोई प्रिंट भी शॉर्ट हो जाता है, इसलिए भी समस्या बनती है। तो सबसे पहले आप ड्राइव चेक किया करा करें। तो ये कंप्लीट अब हो गया। अगर ड्राइव भी अगर ठीक आ रही है तब भी नहीं हो रहा तो हमारी वायर भी ख़राब हो जाती है। तो ये कंप्लीट मैंने कस्टमर का यहाँ पे चला दिया। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मेरा काम कंप्लीट।